गुड मॉनिंग स्टुडेंट्स आज जो हमारा नेक्स सेशन है सेशन एट कॉमुनिकेटिंग इफेक्टिवली देखो स्टुडेंट इसमें थोड़ा सा आप यह ध्यान रखेंगे कि जब हम कॉमुनिकेशन तो बचपन से ही करते आ रहें कॉमुनिकेशन का मतलब होता है बा अगर आप किसी को किसी बात के लिए कन्विंस कर रहे हैं जैसे आप किसी को समझा रहे हैं कि ऐसा नहीं यह काम ऐसा होता है तो अगर आप उससे नॉर्मल कॉमुनिकेशन करोगे तो वो उस बात को समझ नहीं पाएगा और आपकी बात मानेगा नहीं बट अगर आपके जो हम CSR पढ़ रहे हैं को customer service representative देखो उसे call attend करनी होती है customer की तो वो customer की call phones या email या face to face ठीक है वो कहीं भी customer की calls वगरा attend करता है तो अगर उसके अंदर effective communication skill नहीं होगा और भी इसमें बहुत सारे skill होते हैं जैसे proper grammar, active listening या reading skills ठीक है तो ये इसमें एक effective communication skill भी आता है जो उसके अंदर होना चाहिए क्यों क्योंकि अगर वो customer को कुछ समझा रहा है तो customer उसकी बात मानना भी चाहिए ऐसा नहीं है कि वो उसको समझाए और customer उसकी बात से satisfy ना हो पाए ठीक है आपको पता होगा वो कैसे बात करते हैं किस तरीके से उनको समझाते हैं इसके लिए उनकी को special से एक training दी जाती है ठीक है 15-20 दिन की उसके बाद ही उनकी call attend करने के लिए बिठाय जाता है तो इसी में ही एक आपके पास मतलब skill रहता है जो CSR के अंदर होना चाहिए और वो है effective communication it means effect पढ़ना चाहिए जब भी आपको किसी को बात समझा रहे हो ठीक है और effective communication एक professional तरीके से और professional environment होता है जब आप नौकरी करते हैं या कहीं क्योंकि घर में हम रहते हैं तो हम normal बात करते हैं normal communication करते हैं कैसे भी उट पटांग करके अपनी बातों को एक दूसरी के साथ communicate करते हैं बट जब आप professional या जॉब में कहीं जाते हैं interview के लिए जाते हैं या अपने बहुत से बात करते हैं तो हमें इन सब बातों का ध्यान रखना होता है क्यों क्योंकि हमें अपने professional goals को achieve करना है ठीक है अपनी promotion लेनी है वो सारी बाते उनको समझानी है और CSR का तो काम ही है calls को attend करना और उसको बाद में customer को satisfy भी करना है ठीक ह फोन के उपर ही उनको समझाना होता है कि नहीं उनका ऐसे से ऐसा कुछ हुआ है ठीक है तो उसकी बातों से satisfy होनी चाहिए इसमें एक आपको example दिया है यह मैंने exercise आपको करने को दिया है इसको कर लें thank you